क्रिशी कानूनों को लेकर दिल्ली में हुई किसानों और सरकार के बीच बैठक आज भी बे नतीजा रही जिसमें समस्या का कोई हल नहीं निकला अब अगले दौर की वारता आठ जनवरी को होगी बता दे कि ये बातचीत भी दोपहर दो बजे शुरू होगी आज की हुई बैठक में क्रिशी मंत्री नरेंदर सिंग तोमर ने बैठक के बाद जानकारी देते हुए बताया कि दोन एक कानूनों और एक संशोधन पर चर्चा हुई MSP पर भी बात हुई लेकिन पहले की तरह आज भी किसी निर्णे पर हम नहीं पहुंच सके हैं इसलिए आगामी 8 जनवरी को फिर से बातचीत की जाएगी उन्होंने बताया कि किसानों के कानून वापिस लेने की मांग पर अड़े रहने की वजह से बैठक आज भी बे नतीजा रही उन्होंने आशा जताते हुए कहा कि अगली बैठक में शायद हम कोई समाधान निकाल पाएं दूसरी और किसान नेता राकेश टिकैट ने बैठक के बाद मीडिया से रूवरू होते हुए बताया कि 8 जनवरी को सरकार के साथ फिर से वारता होगी उन्होंने कहा कि हमने सरकार को साफ तोर पर बता दिया है कि कानून वापसी तक किसान घर वापसी नहीं करेंगे गौर तलब है कि किसान आंदोलन में अपनी जान गवाने वाले किसानों के लिए दो मिनट का मोन केंद्रिय मंत्री नरेंद्र सिंग तोमर, पियुश गोयल और सौम प्रकास समेट सरकारी अधिकारियों और किसान संगटनों ने भी रखा ऐसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवारी जब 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 गजब एंटरप्राइब